नमस्कार दोस्तों, AWPL Education YouTube चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे AWPL के बहुती जबरदस्थ प्रोड़क्ट के बारे में जिसका नाम है Hey Dog Oil दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे कि Hey Dog Oil के क्या क्या फायदे है और Hey Dog Oil में क्या क्या कमपोजिशन मिलाए गए है पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को सुरू से लेकर लाश तक देखी अगर आपको वीडियो पसंद आएं, तो इसे लाइक कर दें और ज़्यादा ज़्यादा अपने दोस्तों के पास फेस्बुक और वाट्सेप पे सेर कर दें ताकि वो भी इसका लाब ले सके चैनल पे नए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बैल आइकोन जरूर प्रेस कर लें ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अप्लोड करें तो उसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिलें तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों सबसे पहले हम जानेंगे हे डोग ओईल के क्या-क्या फायदे है नमबर एक, हे डोग ओईल आपके बालों का डोक्टर जैसा है नमबर दो, हे डोग ओईल बालों के हर परकार के दोस्त को दूर करता है नमबर तीन, हे डोग ओईल सिर्की डेंडरफ और खुजली को मिटाता है 4. Head dog oil बालों को गिरने से रोकता है 5. Head dog oil समय से पहले सपेद होने वाले बालों को सपेद होने से रोकता है 6. Head dog oil का नियमित इस्तेमाल करने से गंजापन दूर होता है 7. यह आपके बालों को मजबूत और उजवल बनाता है नमबर आठ, हेडोग ओईल आपके बालों को लंबा और गना बनाता है तो दोस्तो इस परकार से हेडोग ओईल के ये आठ फायदे है अभी हम जानेंगे हेडोग ओईल के अंदर कौन कौन से कंपोजिशन मिलाए गए है दोस्तो हेल डोग ओईल के अंदर दस कंपोजिशन मिलाए गए है जो की इस प्रकार से है नमबर एक ब्रामी ओईल नमबर दो आमला ओईल नमबर तीन नीम ओईल नमबर चार सीका काई ओईल नमबर पाँज मंजिस्टा ओईल नमबर छै महंदी ओईल नमबर साथ ब्रंगराज ओईल नमबर आठ मेरिगोल्ड ओईल नमबर नो जटा मानसी ओईल नमबर दस तो दोस्तो इस परकार से एडोग ओयल इन 10 कंपोजिशन से मिलकर बना हुआ है अभी हम जानेंगे इन सभी कंपोजिशन का अलग-अलग क्या फायदा है डोस्तो सबसे पहले हम जानेंगे ब्राहमी ओयल के क्या-क्या फायदे है नमबर एक ब्रामी तेल बालों की अन्य समश् के साथ साथ दीमिकती से बाल बढ़ने की जो समश्या होती है उसके लिए सरवत्तम प्राकर्तिक उप्चारों में से एक है नमबर दो इस तेल का उप्योग खोपड़ी को ठंडा करता है साथ इक खुजली और जलन से रहत परदान करता है नमबर तीन यह तेल उचित बाल विकास और बालों को जड़ने से रोकने में मदद करता है दोस्तों अगला जो कमपोजिशन है वो है आवला ओयल आवला ओयल के क्या-क्या फायदे है नमबर एक आवला तेल बालों और उसकी जड़ों में अच्छी तरह लगाए जल्दी ही बाल जड़ना बंद हो जाएंगे नमबर दो अगर बाल बेहद सूके और पतले है तो रोजाना बाल दोने से पहले आवला के तेल से अच्छी तरह मालिस करें नमबर तीन आवले का तेल बालों के लिए एक बहत्रिन कंडिशनर का काम करता है इससे बाल काले गने और चबगतार बनते है दोस्तो अगला जो कमपोजिशन है वो है नीम ओल नीम ओल के क्या-क्या फायदे है नमबर एक नीम के तेल के साथ मालिस करने से इसकलब और बालों को सौस्त रखा जा सकता है नमबर दो नीम का तेल रूसी और ड्राई इसकलब के लिए एक प्राकरतिक इलाज है नमबर तीन नीम का तेल सिर्की जू को दूर करने का एक सुरक्षित तरीका है दोस्तो अगला जो composition है वो है Sika काई ओईल Sika काई ओईल के क्या क्या फायदे है नमबर एक यहाँ बालों के सूखे पन और खुजली को ठीक करने में सहायक होता है नमबर दो शीका का एक प्राकर्तिक कलंजर है इसका आर्थ यह है कि यह आपके बालों से प्राकर्तिक तेलों को बिना छेने आपके बालों को साप करता है नमबर तीन यह समय से पहले बालों के सपेद होने की समस्या में परभावी है नंबर चार, सिखा का इwon तिर की जुट की समस्या का एक प्राकरतिक समाधान है दोस्तों अगला जो कमपोजीशन है वह है मंजिष्टा ओयल मंजिष्टा ओयल के क्या क्या फैदे हैं नंबर एक, मंजिष्टा में बालों को रंग देने का गुण होता है इसलिए इसका इस्तेमाल बतोर हेर डाई भी किया जाता है नमबर दो, मंजिष्टा बालों को प्राकर्तिक रंग देता है और परभावी डंग से सपेद बालों को आने से रोकता है नमबर तीन, मंजिष्टा एक बाहुत अच्छी तवचा की देख बाल करने वाली जड़ी बूटी है यह तवचा को उजवल चमक देती है और मुहान से खुजली, तवचा एलर्जी, एकजिमा, आधी को दूर करने में मदद करती है दोस्तों, अगला जो कमपोजिशन है, वह है मेहंदी ओइल मेहंदी ओइल के क्या-क्या फायदे है नमबर एक, खुजली और रूखी तवचा से रहात पाने के लिए आप थोड़ा सा मेहंदी का तेल ले और परभावित जगह पर लगाए नमबर दो, मेहंदी का तेल, खुजली और ड्राइ इसकिन का इलाज करने के लिए जाना जाता है नमबर तीन, सिर्दर्द या माइगरेन जैसी प्रेसानियों के लिए भी मेहंदी एक बहतरिन विकलफ है दोस्तो, अगला जो कंपोजिशन है, वह ब्रंगराज ओल, ब्रंगराज ओल के क्या क्या फायदे हैं नमबर एक, ब्रंगराज के तेल से नियमित मसाज करने से इसकलप हुआ संकरमन नहीं होता है इससे डेंडरप दूर रहता है नमबर दो, इसका नियमित इस्तेमाल बालों को ऐसमे सपेद होने से भी रोकता है और बालों के प्राकरतिक रंग पर कोई असर नहीं पड़ता है नमबर तीन, ब्रंगराज बालों को बढ़ाने में मदद करता है इससे बालों की जड़े सक्क्रिय हो जाती है और बालों का बढ़ना सुरू हो जाता है दोस्तों अगला जो कंपोजिशन है वो है मेरी गोल्ड ओयल मेरी गोल्ड ओयल के क्या-क्या फाइदे है नमबर एक इससे सिर के फोड़े फुन्शिया या गाव ठीक हो जाते है पूल का तेल सिर्की खुजली से रहात दिलाने में मददगार होता है। दोस्तो अगला जो कमपोजिशन है वो है जटा मासी ओयल। जटा मासी ओयल के क्या क्या फायदे हैं। नंबर एक जटा मासी तेल के परियोग से बाल जड़ना बंद होते हैं। जो ये सिगर नश्ट होती हैं, बाल सिगर बढ़ते हैं, मुलायम तथा काले रहते हैं। नंबर दू, प्रमप्रागत रूप से यह बालों को काला और चमकदार बनाने के लिए परियोग किया जाता है। नंबर तीन, यह रूसी को नियंतरित करता है, चिकने, रेशमी, मोटे और सौस्त बालों के लिए इसका नियमित रूप से उप्योग करें। दोस्तो, अगला जो कमपोजिशन है, वो है नाक केसर ओइल। नाक केसर ओइल के क्या-क्या फायदे हैं। नंबर एक, नाक केसर, बुखार, वात्समंदी रोगों, सिरदर्द, गले के रोगों और हिर्दशे जुड़े रोगों में काफी फायद्यमंद है। नंबर दो, कमर दर्द होने पर नाक केसर के बीच से बने तेल को कमर पर लगाएं और मालिस करें। इसके मालिस से दर्द जल्दी दूर हो जाता है। नंबर तीन, नाक केसर का तेल को लगाने से गाउद जल्दी भरने लगते हैं। नमबर चार, नाक केशर का तेल सिर पर लगाने से बहुत तेज जुखाम भी जल्दी ही ठीक हो जाती है, तो दोस्तो इस परकार से हेडोग ओईल इन दस कंपोजिशन से मिलकर बना हुआ है, दोस्तो अभी हम जानेंगे हेडोग ओईल को परियोग में लेने की विधी क्या है आठों से हेडोग ओईल की मालिस करें, दोस्तो अगर आप एक मैने तक इस तेल का इस्तेमाल करते हैं तो आपके बालों की सबी समश्या जड़ से खतम हो सकती हैं, दोस्तो अगर आप हेडोग ओईल अपने घर पर मंगवाना चाहते हैं, तो स्क्रीन के उपर दियो हैं आप ले सकें चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बैल आइकोन जरूर प्रेस कर लें ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अप्लोड करें तो उसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिलें धन्यवाद दो